आज हमने फ्रायर में बचों को जिस चीज की मश करवाई वो है पेश, पेश की आवाज, पेश जिस भी हर्फ के उपर हो तो वो क्या आवाज निकालता है और उससे हर्फ कैसी शकल इफियार कर जाता है बोलने में हमने आपको पहले भी बताःkay कि जिसकत हम जिस गता लूदेंगे तो क्या शकल आजेगी जिसकत जबर लगा देंगी तो क्या आवाज निकलेगी और जब हम पेश लगा देते हैं तो कैसी आवाज निकलती है काफ के साथ बीसी तरह से काफ और लाम को हम एकटा लिख कर बता दें बच्चों को और इसमें जबर भी लगाएं, जेर भी लगाएं, पेश भी लगाएं ये वो आवाजी जब हम निकालेंगे मिसाल के तौर पर काफ जबर लाम कल काफ जबर लाम किल काफ पेश लाम कुल हम बच्चों को ये आवाजों की तैचान एक ही हरफ के उपर जबर भी लगाकर, जबर भी लगाकर और पेश भी लगाकर करवा सकते हैं बच्चों को वाज़ तोर पर तो उनकी आवाजों का फर्फ पपज़ेदेगा हमारी वेबसेट के लिंक आपको नज़र आ रहा है इस पर तमाम रिसोर्सिस आपको दस्तियाब होंगे इंशाला ताला अगले सबक नए अलपास के साथ आपसे भी मुलाकात होगी तब तक के लिए अलहाफेज